आज के पाठ का विषय है प्रसाद के चंद्रगुप्त शीर्षक नाटक पर पाश्चात्य और भारतीय प्रभाव। इस पाठ के अध्ययन के उपरांत आप प्रसाद के चंद्रगुप्त शीर्षक नाटक से परिचित हो सकेंगे। चंद्रगुप्त नाटक पर पाश्चात्य प्रभाव की परख कर सकेंगे। प्रसाद के नाटकों पर भारतीय नाटकों के प्रभाव को समझ सकेंगे और प्रसाद के नाटकों पर पाश्चात्य और भारतीय नाट्य प्रभाव के समन्वय पद्धति को भी समझ सकेंगे। जयशंकर प्रसाद सर्वतोमुखी प्रतिभा के रचनाकार थे। आधुनिक हिंदी साहित्य में साहित्य की विभिन्न विधाओं में लेखन करने वालों में भारतेंदु हरिश्चंद्र के बाद जयशंकर प्रसाद का ही नाम महत्वपूर्ण है। प्रसाद ने साहित्य की प्रायः सभी श्रेणी विधाओं में रचनाएं की हैं। यद्यपि वे मूलतः कवि थे, किंतु कथा साहित्य में भी उनकी प्रतिभा चमत्कृत करती है। चित्राधार, कानन कुसुम, प्रेम पथिक, महाराणा का महत्व, झरना, आंसू, लहर और कामायनी आदि उनकी प्रमुख काव्य कृतियाँ हैं। कामायनी आधुनिक युग की अन्यतम कृति के रूप में स्वीकृत है। छाया, प्रतिध्वनि, आकाशदीप और इंद्रजाल उनके द्वारा रचित कहानी संग्रह है। प्रसाद को जितनी प्रसिद्धि कविता के क्षेत्र में मिली, उतनी ही प्रतिष्ठा उन्हें नाटक के क्षेत्र में भी मिली। सज्जन, कल्याणी परिणय, प्रायश्चित, करुणालय, राज्यश्री, विशाख, अजातशत्रु, जन्मेजय का नागयज्ञ, कामना, स्कंदगुप्त, एक घूंट, चंद्रगुप्त, ध्रुव स्वामिनी तथा अपूर्ण अग्निमित्र उनके द्वारा प्रणीत नाटक है। जयशंकर प्रसाद ने कुल चौदह नाटकों की रचना की थी। चंद्रगुप्त मौर्य जयशंकर प्रसाद का सर्वाधिक महत्वपूर्ण नाटक है। विषय वस्तु के नवीकरण और दृष्टिकोण की आधुनिकता इसमें लक्षित होती है। जयशंकर प्रसाद का प्रथम नाटक सज्जन सन 1911 ईस्वी में प्रकाशित हुआ और अंतिम नाटक ध्रुवस्वामिनी का प्रकाशन 1933 में हुआ। इस प्रकार प्रसाद के नाट्य लेखन की अवधि लगभग 22 वर्षों की है। जयशंकर प्रसाद के चंद्रगुप्त मौर्य का प्रकाशन सन 1931 ईस्वी में हुआ था। इसके पहले ही इसका लेखन कार्य हो चुका था।
उस समय भारत में स्वाधीनता का संग्राम चल रहा था। देश स्वतंत्रता की प्राप्ति के लिए सन्नद्ध था। अलका जब हिमाद्रि तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारती का उद्घोष करती है, तब तत्कालीन राष्ट्रीय आंदोलन की प्रतिध्वनि सुनाई पड़ती है। देश की राष्ट्रीय भावना संकटग्रस्त थी। इसी परिदृश्य को सामने रखकर प्रसाद ने मौर्यकालीन इतिहास की पृष्ठभूमि पर वर्तमान का चित्रण किया है। विभाजित मानसिकता वाले परतंत्र देश को एकता के सूत्र में बांधने के लिए ही उन्होंने चाणक्य के चरित्र की अवतारणा की है। यहाँ न तो मुद्रा राक्षस की अनुकृति है और न द्विजेंद्र लाल राय के रूमानी नाटक का अनुकरण। भारतीयता का निरूपण इसका लक्ष्य है। देश की एकता और अखंडता तथा विदेशी परतंत्रता से मुक्ति के लिए इस नाटक का प्रणयन हुआ था। प्रसाद छायावाद से संबद्ध रचनाकार थे, अतः वे साहित्य में विदेशी प्रभावों के प्रति असहिष्णु नहीं थे। उन्होंने बांग्ला के माध्यम से आंग्ल प्रभावों को रचनात्मक स्तर पर आत्मसात किया था। यह उनके मानव धर्म के अनुकूल था। पाश्चात्य नाटकों के संघर्ष और भारतीय नाटकों के रसवाद को उन्होंने जोड़ने का प्रयास किया था। उनकी रचना धर्मिता की यह विशेषता संस्कृत और अंग्रेजी के नाट्य शैलियों के समीकरण को उदाहरित करती है। इस संदर्भ में वे भारतीय नाट्यकला के गुण दोषों के साथ पाश्चात्य नाट्यादर्श को एक साथ बांधने का प्रयास करते हैं। जयशंकर प्रसाद नाटक में किसी नितांत नवीन प्रणाली के उपासक नहीं थे। वह ऐसे युग में उत्पन्न हुए थे जब हिंदी साहित्य में भारतेंदु और उनकी नाट्य परंपरा का अनुकरण करने वाले कतिपय अन्य नाटककारों की रचनाएँ उपलब्ध थीं। उस समय बांग्ला साहित्य में भी नाटक लिखे जा रहे थे, जो हिंदी में अनुवाद के रूप में उपलब्ध थे। उस युग में भारतीय नाटककार नूतन प्रणाली की खोज में संलग्न थे। शेक्सपियर के नाटकों की नूतनता रचनाकारों को आकृष्ट कर रही थी। पारसी कंपनियों के रंगमंचों द्वारा किसी नूतन नाट्य प्रणाली का अनुसरण नहीं किया गया था। ऐसी दशा में प्रसाद ने मार्गान्वेषण का प्रयत्न किया था। उनके युग में जितनी नाट्य प्रणालियाँ थीं, उन सब के समन्वय से उन्होंने अपनी नाट्य प्रणाली निश्चित की थी। ऐसा समन्वय उनके जीवनादर्श के अनुकूल था। समन्वय उनका करो, समस्त विजयनी मानवता हो जाए। प्रसाद ने अपनी नाट्यकला में भारतीय नाट्य परंपरा को ही प्रमुखता दी है। वस्तु, नायक और रस नाटक के इन्हीं तीन तत्वों को उन्होंने अपनाया और इन्हीं के द्वारा हमें भारतीय आत्मा का दिग्दर्शन कराया। कार्य की पाँचों अवस्थाओं, आरंभ, प्रयत्न, प्राप्त्याशा, नियताप्ति और फलागम तक ही उनकी दृष्टि सीमित नहीं रही। अपितु इन अवस्थाओं के अनुकूल उन्होंने अर्थ प्रकृतियों, बीज बिंदु, पताका, प्रकरी और कार्य तथा संधियों, मुख, प्रतिमुख, गर्भ, विमर्श और निर्वहन को भी स्थान दिया।
इस प्रकार उन्होंने अपने वस्तु संगठन में भारतीय नाट्य परंपराओं की पूर्ण रक्षा की। नायक की दृष्टि से भी प्रसाद के नाटक नवीन चेतना संपन्न हैं। संस्कृत नाट्य परंपरा के अनुसार नायकों में जिन गुणों और विशेषताओं की प्रतिष्ठा होनी चाहिए, उनसे उनके सभी नायक परिपूर्ण हैं। उनके नायकों की भांति नायिकाएँ भी भारतीय नाट्य परंपरा के अनुकूल हैं। रस योजना की दृष्टि से देखा जाए तो ज्ञात होगा कि उन्होंने इस दिशा में भी भारतीय परंपरा का ही पालन किया है। उन्होंने अपने नाटकों में मुख्यतः वीर और श्रृंगार रसों को ही स्थान दिया है और उनकी निष्पत्ति के लिए उक्त रसों के संपूर्ण अवयवों का सहारा लिया है। इस प्रकार भारतीय परंपरा की दृष्टि से उनके नाटक का सर्वतोभावेन परित्याग नहीं करते हैं। भारतीय परंपरा को आत्मसात करते हुए भी उन्होंने पाश्चात्य नाट्य परंपरा की उपेक्षा नहीं की है। पाश्चात्य परंपरा के अंतर्गत वे शेक्सपियर के नाट्यकला से प्रभावित हैं। शेक्सपियर के नाटकों में संघर्ष, सक्रियता और समष्टि प्रभाव स्थापन की जो प्रवृत्ति है, वह प्रसाद के नाटकों में देखी जा सकती है। देवसेना, चाणक्य, स्कंदगुप्त आदि पात्रों की सृष्टि द्वारा व्यक्ति वैचित्र के सिद्धांत की रक्षा की है। उनके नाटकों में केवल बाह्य द्वंद्व ही नहीं, आंतरिक द्वंद्व को भी उपस्थापित किया गया है। उनके पात्र परिस्थितियों से जूझने के साथ साथ अपने मन के सत और असत दोनों से संघर्ष करते हैं। इन नाटकीय तत्वों के साथ साथ देश काल के वर्णन में भी उन्होंने पाश्चात्य कला का ही समर्थन किया है। पाश्चात्य नाट्य परंपरा के अनुसार नाटक का स्वदेश होना आवश्यक है। प्रसाद का प्रत्येक नाटक स्वदेश है। उनका आरंभ जितना चटकीला है, उतना ही उनका अंत चमत्कारपूर्ण और शिक्षाप्रद है। प्रसाद के प्रत्येक नाटक से जीवन को उठाने की कोई न कोई शिक्षा अवश्य मिलती है। आधुनिक नाट्य कला की दृष्टि से प्रसाद ने बांग्ला नाटकों से लंबे लंबे स्वगत कथन और लंबे लंबे संवाद, पारसी रंगमंच से पद्यात्मक संवाद और गीत तथा भारतेंदु से अंकों और दृश्यों का विभाजन की शैली ली है और इन्हीं क्षेत्रों में वे प्राय विफल भी रहे हैं। ध्रुवस्वामिनी ही एक ऐसा नाटक है जो इन दोषों से प्रायः मुक्त है और इसलिए अभिनय की दृष्टि से वह एक सफल रचना है। नाटकीय परंपरा के समन्वय के साथ साथ प्रतिपादित विषय के क्षेत्र में भी प्रसाद की समन्वय साधना के स्पष्ट प्रमाण मिलते हैं। उनके प्राय सभी नाटक ऐतिहासिक हैं तथा इतिहास में घटनाओं का क्रमानुसार वर्णन करते हैं और साहित्य उन घटनाओं की व्याख्या करता है। प्रसाद ने अपने ऐतिहासिक नाटकों में इतिहास और साहित्य का समन्वय किया है। उन्होंने अपनी प्रतिभा और युग की आवश्यकता के अनुसार इतिहास की मौलिक घटनाओं की व्याख्या की है। उनके नाटकों में इतिहास और साहित्य का ही समन्वय नहीं हुआ है।
प्राचीन और वर्तमान का भी समन्वय हुआ है। उनके पात्र अपने युग की ऐतिहासिक घटनाओं का प्रतिनिधित्व करने के साथ साथ वर्तमान युग की राष्ट्रीय भावनाओं की भी पुष्टि करते हैं। चंद्रगुप्त, देवसेना, अलका, स्कंदगुप्त आदि पात्र देश प्रेम से भरे हुए हैं। प्रसाद के नाटकों में बौद्ध और वैदिक धर्मों के टकराव में हिंदू मुस्लिम समस्या का सफल चित्रण हुआ है। इसी प्रकार बुद्ध की अहिंसा, प्रेम और त्याग की भावनाओं के अंतर्गत युग पुरुष महात्मा गांधी की अहिंसा, प्रेम और त्याग की भावनाओं का स्पष्टीकरण हो जाता है। ध्रुव स्वामिनी में जो पुनर्विवाह और नारी समस्या खड़ी हुई है, वह भी वर्तमान युग से संबंधित है। स्पष्ट है कि नाट्यकला और विषय प्रतिपादन इन दोनों दृष्टियों से प्रसाद अपनी समन्वय साधना में सफल रहे हैं। उनके नाटकों में प्राचीन और नवीन का, पौरसत्य और पाश्चात्य का, इतिहास और साहित्य का, कथा और कल्पना का, जीवन और कला का, यथार्थ और आदर्श का, लोक और परलोक का, मनुष्यत्व और देवत्व का, नियति और कर्म का सुंदर समन्वय हुआ है और समन्वय के क्रम में उनकी प्रतिभा और कला को विकसित होने का अवसर मिलता है। चंद्रगुप्त मौर्य में अनेक दृश्यों का विधान दिखाई पड़ता है, जो भारतीय नाटकों का परंपरागत वैशिष्ट्य है। विविध दृश्यों की यह योजना नाटक को रंगमंच के उपयुक्त नहीं रहने देती है। भारतीय नाटकों में मृत्यु और वध के दृश्य वर्जित हैं, किंतु शेक्सपियर के नाटकों में ऐसे दृश्यों को लाने में कोई बंधन नहीं है। चंद्रगुप्त मौर्य में कल्याणी आत्महत्या करती है और नंद एवं शकटार की मृत्यु सूच्य नहीं दृश्य है। पाश्चात्य नाटक संकलन त्रय में विश्वास करते हैं, किंतु चंद्रगुप्त नाटक में ऐसा नहीं है। इसमें तक्षशिला से लेकर पाटलिपुत्र तक के अनेक स्थानों के वृत्तांत आए हैं। यह स्पष्टतः स्थान संकलन की अवधारणा के विपरीत है। अलक्षेंद्र के आक्रमण से लेकर सेल्यूकस के अभियान तक की कालावधि सुदीर्घ है। कम से कम इन दोनों घटनाओं में 25 वर्षों का अंतराल है। काल संकलन का यह व्यतिक्रम पाश्चात्य नाटक के शिल्प विधान के प्रतिकूल है। अरुण यह मधुमय देश हमारा का गीत गाने वाली नवयौवना कार्नेलिया का विवाह जब चंद्रगुप्त से निर्धारित होता है, तब कम से कम उसकी आयु पचास वर्षों की रही होगी। प्रसाद ने यहाँ काल की एकता का ध्यान नहीं रखा है। पाश्चात्य नाटकों में वस्तु संकलन की अन्विति देखी जाती है। वहाँ घटनाक्रम में वैविध्य नहीं, एक सूत्रता रहती है। प्रसाद ने चंद्रगुप्त मौर्य में आम्भिक, मालव, मागध, राक्षस, सुहासिनी, विष्णुगुप्त, यूनानी पात्रों आदि से संबद्ध अनेक प्रसंगों की प्रस्तुति की है, जिससे नाटक का वस्तुतत्व विश्रृंखलित हो गया है। वस्तु संकलन का यह प्रभाव प्रसाद को पाश्चात्य प्रभाव से विलग करता है।
पाश्चात्य नाटकों में पात्रों के शीलगत वैशिष्ट्यों को अच्छी तरह उभारा जाता है, किंतु भारतीय नाटकों में प्रायः पात्र सपाट दिखाई पड़ते हैं। उनमें चारित्रिक पार्थक्य की प्रतीति नहीं होती है। प्रसाद ने चाणक्य, सुहासिनी, कल्याणी, कार्नेलिया आदि के चरित्र चित्रण में विशिष्ट शील गुणों का समावेश किया है। यही कारण है कि उनके पात्र मनोविज्ञान सम्मत जान पड़ते हैं। कुछ आलोचकों का विचार है कि प्रसाद ने चंद्रगुप्त मौर्य लिखकर वस्तुतः चाणक्य नाम का नाटक लिखा है। उनका मंतव्य यह है कि इस नाटक में चंद्रगुप्त का नायकत्व तो दब सा गया है, किंतु पाश्चात्य नाटकों में जिस तरह संघर्ष की तीव्रता देखी जाती है, उससे पात्रों की क्रियाओं का नियमन होता है। यह स्थिति प्रसाद के नाटक में भी है। इनका चंद्रगुप्त सर्वत्र चाणक्य का अनुगामी नहीं है, वह एक स्वतंत्र चेता नायक की तरह भी आचरण करता है। पाश्चात्य नाटकों का अंधानुकरण प्रसाद का लक्ष्य नहीं है, लेकिन वे जिस तरह कार्नेलिया और चंद्रगुप्त का परिणय संपन्न कराते हैं, उसी तरह भारतीय रस और पाश्चात्य संघर्ष को एक गांठ से जोड़ते हैं। पाश्चात्य नाटक रंगमंचों पर अभिनय के लिए लिखे जाते थे। भारत में इस विधा को दृश्य काव्य कहा गया है, किंतु इसके दृश्यत्व को प्रायः भुलाकर इसे पाठ्य काव्य के रूप में भी ग्रहण किया गया है। प्रसाद के नाटक रंगमंचों पर अभिनय की दृष्टि से बहुत प्रासंगिक नहीं है। चंद्रगुप्त नाटक में नदी, नौका आदि के जो संदर्भ आते हैं वे अभिनय नहीं है। बाद चलकर कुछ लोगों ने कई दृश्यों को काट छांट कर एक पुस्तक का निर्माण किया था, जिसे अभिनय चंद्रगुप्त का नाम दिया गया था। चंद्रगुप्त नाटक को रंगमंच पर उतारने की योग्यता देने के लिए कई जगह संशोधन करना पड़ा था। दृश्यों की अधिकता, स्वगत भाषणों की भरमार और गीतों की योजना के कारण यह नाटक अभिनय से अधिक पाठ्य हो गया था, अतः इसके संपादन की आवश्यकता का अनुभव किया गया था। चूँकि शेक्सपियर स्वयं मंचों पर अभिनय करता था, अतः उसके नाटक व्यवहारता सफल रहे हैं। जॉर्ज बर्नार्ड शाह के नाटकों में भी दृश्यों के विस्तार से बचा गया है। प्रसाद का चंद्रगुप्त नाटक अपने आधार फलक के विस्तार के कारण महानाटक माना जाता है। संस्कृत में भी महानाटक लेखन की परंपरा रही है। हनुमान नाटक इसका प्रतिनिधि उदाहरण है। प्रसाद ने ध्रुवस्वामिनी में तीन अंकों की योजना की है, किंतु उनका चंद्रगुप्त संकलन त्रय का उल्लंघन करने के कारण सुनियोजित नहीं रह गया है। प्रसाद ने संस्कृत नाटकों की काव्यात्मकता और पाश्चात्य नाटकों की चरित्रगत विविधता को मिलाकर चंद्रगुप्त को एक नया कलेवर प्रदान किया है। यहाँ घटनाओं और पात्रों के नानाविध संघर्षों को भारत के रस सिद्धांत से जोड़ा गया है। इस तरह के समन्वय को ध्यान में रखकर ही डॉक्टर नगेंद्र ने प्रसाद के नाटकों को न त्रासदी माना है न कामदी।
बल्कि उनके अंतर्गत मिश्रित प्रभाव को ध्यान में रखकर एक नए नाम की उद्भावना की है। यह नई संज्ञा प्रसादांत है। नाटक सुख और दुख के मिश्रित प्रभाव को प्रकट करते हैं। चंद्रगुप्त नाटक में कार्नेलिया और चंद्रगुप्त के विवाह के उपरांत चाणक्य कथा के केंद्र से हट जाता है। उसका मुख्य धारा से हटना तथा यूनान और भारत की संधि का संपन्न होना आनंद और अवसाद दोनों की समानतः प्रस्तुति करता है। इस स्थल पर हम चंद्रगुप्त नाटक के प्रसादांत का अनुभव कर सकते हैं। प्रसाद जिस आनंदवाद से संपृक्त थे, वह अमृत और विष को एक साथ आत्मसात करने वाले शिव से जुड़ा हुआ है। प्रसाद के रूपकों में दुख के कालकूट और सुख की शशिकला के एक साथ दर्शन होते हैं। चंद्रगुप्त मरण और जीवन के सम्मिलित शिव तत्व को समझकर लिखा गया है। भारतीय दर्शन और पाश्चात्य नाटकला के मिलाप के द्वारा प्रसाद ने एक समन्वित रचना धर्मिता का परिचय दिया है। यूरोप और भारत की दूरियों को पाटने में उनका यह नाटक एक प्रभावी उपकरण की तरह सामने आया है। छायावाद अतीत जीवी रहा है। उसने अतीत की स्मृतियों को पाथेय बनाया है। प्रसाद ने ऐतिहासिक कहानियों और इतिहास मूलक नाटकों के द्वारा भारतीय अतीत के ध्वंसावशेषों को मुखरित करना चाहा है। इस क्रम में उन्होंने विस्मृत इतिहास के पुनर्निर्माण का भी प्रयत्न किया है। चंद्रगुप्त मौर्य अतीत के पुनरीक्षण का परिणाम है। विदेशी आक्रमण को झेलने वाले देश की स्वतंत्र चेतना को लेखक ने वाणी दी है। भारतीय नवजागरण आत्मबोध का परिणाम था। बंगाल के कई नेताओं और साहित्यकारों ने अतीत का वर्तमान के संबंध में आकलन किया था। बंकिम चंद्र, राखाल दास बंदोपाध्याय और डी एल राय ने प्राचीन भारतीय इतिहास के विस्मृत पृष्ठों को पुनः खोजने और पलटने का प्रयास किया था। प्रसाद उसी आत्मबोधमूलक नवजागरण की देन थे। उन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य शीर्षक नाटक के प्रारंभ में एक लंबी भूमिका लिखी है, जिसमें उन्होंने मौर्य के उदय और विकास का इतिवृत्त प्रस्तुत किया है। इतिहास के प्रति उनका यह आग्रह पश्चिमी ज्ञानानुशासन की देन है। यूरोप में इतिहास कथा और मिथक नहीं, तथ्यात्मक विवरण माना जाता है। शेक्सपियर के कई नाटक यूरोप के इतिहास से संबद्ध हैं। उसी तरह जूलियस सीजर रोम के इतिहास का साहित्यिक अनुशीलन है और हैमलेट नॉर्वे के इतिहास की ओर इंगित करता है। किंग लियर में इंग्लैंड के इतिहास पर दृष्टिपात किया गया है। शेक्सपियर ने इतिहास के वृत्तांतों को साहित्य की दृष्टि से देखा है। ठीक यही प्रवृत्ति प्रसाद में दृष्टिगत होती है। पाश्चात्य इतिहास के अनुशीलन ने इस देश में नवजागरण को एक नई दिशा दी थी। प्रसाद के प्रथम परिपूर्ण और बड़े नाटक विशाख की भूमिका में लेखक ने कहा है कि उसकी इच्छा भारतीय इतिहास की उन प्रकांड घटनाओं का दिग्दर्शन कराने की है, जिन्होंने देश का निर्माण किया है। प्रसाद का यह दृष्टिकोण अतीत को वर्तमान से जोड़ने वाला है। उनकी दृष्टि में इतिहास गड़ा मुर्दा नहीं है, वे उसे जीवंत जातीय चेतना के रूप में स्वीकार करते हैं। प्रसाद का कामना शीर्षक नाटक अन्यापदेशिक नाटक की श्रेणी में परिगणित है, किंतु उसमें मानवीय इतिहास की सरलता पर बाहरी सभ्यता के दुष्प्रभावों का अंकन हुआ है। इस दृष्टि से कामना भारतीय सभ्यता और विजातीय सभ्यता के संघर्ष का नाटकीय निरूपण है। चंद्रगुप्त नाटक में भारत और यूनान के जीवनादर्शों की टकराहट देखी जाती है। विदेशी यूनानियों के कारण भारत की सभ्यता संकटापन्न हो गई थी। यह नाटक इस आधारभूमि के कारण विदेशी आंग्ल सभ्यता के प्रतिरोध में खड़ी देसी चेतना को रूपायित करता है। इसमें जिस ब्राह्मण बौद्ध संघर्ष को चित्रित किया गया है, वह आधुनिक भारत के सांप्रदायिक वैमनस्य और जातीय दंगों की ओर इंगित करता है। इस दृष्टि से चंद्रगुप्त नाटक अतीत और वर्तमान के योगसूत्र को रेखांकित करने वाला नाटक है। डी एल राय के चंद्रगुप्त में भी इतिहास की वर्तमान कालिक परिस्थितियों की पृष्ठभूमि लक्षित होती है। इतिहास के अनुशीलन की यह पद्धति विदेशी प्रभाव की देन है। भारत में काव्य और पुराण लेखन की परंपरा थी, किंतु यहाँ इतिहास की दृष्टि से पहली बार कल्हण की राजतरंगिणी काव्य के रूप में लिखी गई थी। इसी तरह विशाखदत्त के मुद्रा राक्षस में नंदकालीन भारत के परिप्रेक्ष्य को ग्रहण किया गया था। भारत की इस इतिहास दृष्टि को पाश्चात्य इतिहास के अध्ययन से जोड़कर प्रसाद ने चंद्रगुप्त मौर्य लिखा था। यहाँ भी हम भारत और पश्चिम की परंपराओं के मिलाप का प्रमाण देख सकते हैं। चंद्रगुप्त के लेखन क्रम में भारतीय स्रोतों के साथ साथ मेगास्थनीज की इंडिका का भी उपयोग किया है। वे पुरानी कथा के उपस्थापन की अपेक्षा युग विशेष के पात्रों को नए ढंग से प्रस्तुत करना चाहते हैं। ठीक यही प्रवृत्ति शेक्सपियर के नाटकों में भी देखी जा सकती है, जहाँ सोफोक्लीज के नाटक लेखन से अलग होने की स्थिति है। यूनान के नाटककार इतिहास को मिथक के आवरण में देखते थे, किंतु शेक्सपियर ने इतिहास के चरित्रों को अपने समय के मनुष्यों से जोड़कर देखा था। ठीक यही प्रक्रिया प्रसाद के चंद्रगुप्त शीर्षक नाटक में अपनाई गई है। प्रसाद का दांडयायन मेगास्थनीज के द्वारा लिखित दंडमिस है, किंतु यह भारत के परंपरागत भूमा दर्शन का प्रवक्ता है।
दांडियायन को प्रसाद ने अरस्तु के दर्शन शास्त्र के विरोध में खड़ा किया था। इस प्रसंग में प्रसाद का यह मंतव्य मननीय है कि यूनानी के आक्रमणकारी और भारत के राजनैतिक नेतृत्व का संघर्ष चित्रण नहीं हुआ है, अपितु यह अरस्तु और चाणक्य में चोट का आख्यान है। यह प्रसंग दो विचारधाराओं की टक्कर को प्रकट करता है। इस दृष्टि से चंद्रगुप्त नाटक विदेश के प्रतिपक्ष में खड़े भारत की वैचारिक का वैचारिकी का अभिलेख है। यहाँ दो सभ्यताओं के संघर्ष को नकारा नहीं जा सकता है, किंतु मानवतावादी साहित्य का प्रसाद भारत और विदेश के कई तथ्यों में मेल को बुरा नहीं मानते थे। यही कारण है कि चंद्रगुप्त मौर्य देशी विदेशी सभ्यताओं के टकराव को सामने लाता है, किंतु यहाँ रचनात्मक स्तर पर विदेशी ज्ञान एवं शैली को त्याज्य नहीं माना गया है। कार्नेलिया का कथन स्मरणीय है कि यहाँ अन्य दल मनुष्यों के जन्मदाता भूखंड के रूप में देखे जा सकते हैं, वहाँ भारत मानवता की जन्मभूमि है। यह मानवता विश्व बंधुत्व में विश्वास करती है। प्रसाद की राष्ट्रीय चेतना संकुचित नहीं है। वे राष्ट्रीयता को अंतर्राष्ट्रीयता से जोड़ने में किसी प्रकार का अनौचित्य नहीं पाते हैं। यही कारण है कि उन्होंने आंग्ल साहित्य की गीति काव्यात्मकता को लहर में स्वीकार करते हैं और करुणालय के रूप में हिंदी में विदेशी ओपेरा की प्रस्तुति करते हैं। प्रसाद ने कई सोनेट भी लिखे थे। उनकी इस तरह की प्रयोगशीलता चंद्रगुप्त मौर्य शीर्षक नाटक में परिलक्षित होती है। निष्कर्ष के रूप में हम कह सकते हैं कि प्रसाद ने अपनी नाट्य कला में भारतीय नाट्य परंपरा को ही प्रमुखता दी है। प्रसाद ने पाश्चात्य नाटकों के संघर्ष और भारतीय नाटकों के रसवाद को जोड़ने का प्रयास किया है। प्रसाद ने अपने ऐतिहासिक नाटक में इतिहास और साहित्य का समन्वय किया है और प्रसाद नाट्य कला और विषय प्रतिपादन दोनों दृष्टियों से समन्वय साधना में सफल रहे हैं।